केरे ब्रह्मे रूपे भगवाने चरण से एजी निकली गंगे माते पिया आर नहाने धोने जल पीने से एरे सुद्धु हो जाता गात पिया सुद्धु हो जाता गात पिया दिल ब्रूपे भगवाने चरण से एजी निकली गंगे माते पिया आर नहाने धोने जल पीने से एरे सुद्धु हो जाता गात पिया सुद्धु हो जाता गात पिया जैहो गंगे मिल्या की पई सूर्य वंसी राजा सगर हुए जिसके बेटे साट हजारे असुमेग दिके असुमेग यग करारा जाने जिसमें जुड़ गया फिर सबसंसारे फिर स्याम वरन घोडा छोड़ा फिर स्याम वरन घोड़ा छोड़ा अरे तांबे के दिये अक्सर कारे घोड़ा पकड़ा धिर इंदर ने जा पंध्या कपिल मुनी के द्वारे अरे धोड़ा पंध्या ओ일 गोड़ा पंध्या देख लड़कों ने दिमार रिशी केलाद पिया डाड़े धोले चलपीने सने सुद हो जाता गात पिया सुद हो जाता गात बिया पहली कली के माध्यम से बताया सजनो के सूर्यवंसी राजा सगर धर्ती पे वो राजा हुए जिनको अपने साथ हजार पुत्र और इतनी बलसाली सैना होने का बड़ा भुमान था एक अस्वमेग यग रखा दुनिया के सभी राजा महराजाओ को आमंत्रित किया गया कई देवतागन उस अस्वमेग यग के अंदर मौजूद थे राजा सगर ने एक सर्त रखी कि जो हमारे इस श्यामवरन घोडे को एक घोड़ा छोड़ा गया उस यग के अंदर कि जो इस घोड़े को पकड़ेगा पकड़ने के बाद हम से युद्ध करेगा और युद्ध में हमें पराजित करेगा इस धर्ती का राजा सबसे बड़ा वो रहेगा अन्यता सबसे बड़ा बाहुबली होने का खिताब हमारे नाम रहेगा सजनो उस राजा का घमण तोड़ने के लिए इंदर देव ने घोड़ा पकड़के कपिल मुनी रिषी के आसरम पे बाद दिया और जिस समय वो घोड़ा आसरम पे बादा गया तो ऐसा बताते है के रिषी अपनी ध्यान मगन थे उन्हें कोई ग्यान नहीं रहा कि किसी ने घोड़ा आस्रम पे बांदिया सजनों जब घोड़े की धुनेर मची राजा सगर ने अपनी दिव्य द्रश्टी से देखा जैसे आज कल हम नेविगेशन से कहीं कि लोकेशन ट्रेस करते हैं उसी तरह से राजा सगर ने दिव्य द्रश्टी से जब देखा तो घोड़ा कपिल मुनी रिशी के आस्रम पे पाया गया राजा सगर के बेटे पोते सेना जिस समय घोड़े की तलास में कपिल मुनी रिशी के आस्रम पे पहुँचे आवाज लगाई कहे रिशी उठिये इस घोड़े को आपके आस्रम पर किसने बांधा कई बार आवाज लगाने पर रिशी ने कोई जबाब न दिया और जब कई बार कहने पर जबाब न दिया तो सजनों राजा सगर के घमंडी बेटा ने कपिल मुनी रिशी के लात मार दी और बात यहीं से सुरू हुई अगली कली में क्या हुआ और क्या बता कैसे बै फेर रिशी की आँखे खुली हाँ और सब का धेर बनाया अंसुमान दिके अंसुमान सगर का पोता फिर गुनबाटों ने आयारे गुनबाटों ने आया तो चाचाताओ रहा मरे देखके तो मरे देखके रहे जी मुक्ती को चाया गंगाजी से एर मुक्ती मिले न्यू भेदगरुड ने पताया ने भेदगरुड ने पताया फिर अन्सुमान तपसवी रहो गया जब सुनी गरुड की बात पिया मारे धोने जलबीने से एर सुद हो जाता बात पिया कि फेर रिषी की आख खुली सब का ढेर बनाया जब राजा सगर के घमंडी बेटा ने कपिल मुनी रिषी के लात मार दी तो सजनों जिस समय रिषी की आख खुली क्रोधी तरश्टी से और अपनी दिव्य सक्ती से सजनों सब को मुर्शी तवस्ता में कर दिया और जब राजा सगर का पोता अंसुमान जब अपने कुनबे की ढुंडेर में आस्रम पे पहुचा तो सजनों कुछ हवाला इस पिरकार से था के लहासे लहासे आस्रम पे बिच्छी पड़ी है चील कववा मास नौच रहे है जब आके देखता है कि मेरे चाचा ताउ मेरे भीया बंद इस तरह की इस हालत में यहां आस्रम पे मरे पड़े है तो मन बड़ा व्यतित होता है बड़ा व्याकुल होता है तो सजनों देखके रोने लगता है पास बैठे बूढ़े गरुड ने सलहा दी कि अगर इन मरे कटे और सड़े इन अवसेसों का विशर्जन अग प्रवी ने सुना होगा कि भागिरत का आना और गंगा जी को लाना लेकिन नहीं सुरुवात अंसुमां से हुई और क्या हवाला तीशरी कली के माध्धम से बताया कैसे पॉल तुमार पास्या पाइचार पीडी करीत पस्या फिर पीडी पंच में आई फिर भागिरत ने हरतप करके फिर भगती में लोलाई रे भगती में लोलाई थिर विशनू बोले गंगा जी से अज मिर्ति लोग की लो राही अर गंगा बोली कौन ओट सके देर मिर्ति लोग में मेरी राही फिर सीस जुका तुम्बे में ओट गया वो तिर लोग की का नाथ पिया नाडे भोडे जल पीने सके रसुद हो जाता गाद पिया रसुद हो जाता गाद पिया जैसा कि सजनों मैंने कहानी की सुरुवात करी नर्शी शेट से बात कहाशे सुरू हुई कहाजा के खतम हो रही है नर्शी शेट की घरवाली ने अपने नर्शी जी को बता रही है कि गंगा का ये महत्व है कि गंगा नहने से पाप नहीं धुल जाते हैं नर्सिशेट भी निव पूशने लगे कि हमारे मरने के बाद हमारी अस्तियों को क्यों विसरजीत करा जाता है ये कहां से परंपरा चली तो ये परंपरा सजनों यहां से चली के राजा सगर के बेटों को उनकी अस्तियों का विशर्जन करने के लिए उनके राजा सगर के पोते अंसुमान ने तपस्या करी चार पीडी करी तपस्या फिर पीडी पंचमाई पांचवी पीडी में भगीरत ने तप करके फिर भगती में लो लाई विष्णु भगवान ने भी सिपारश करी विष्णु बोले गंगा जी से मिर्त लोक की लो रही गंगा बोली कोन ओट सके इस मिर्त लोक में मेरी रही गंगा ने विष्णु भगवान से कहा कि अगर मैं धर्ती पे गई तो मेरे वेग को कोई समालने वाला नहीं है लेकिन नातों के नात, भोले नात अपनी जटाओं में समा करके धर्ती के वेग को कम कर धर्ती पे उतारा और गंगा मा जब धर्ती पे उतरी अपनी रहा बनाते हुए कैई सो मील जाते हुए अपना इस्थान अपने सागर का बढ़ाया मान लोगों और भोले शंकर ने अपनी जटाओं में सामा करके और गंगा के वेक को कम कर धर्ती पे उतारा राजा सगर के बेटे की उन अस्तियों का विसरजन गंगा जी में हुया जब से ये परंपरा जब हमारे मरने के बाद भूल चुक करके हमारी जो अस्तियों का विसरजन होता है ये उसी समय की परंपरा आज तक चलती आरी है और सदियों और युगो युगो तक चलती रहेगी बोले गंगा मैया की जिए और लोगों तीन कली के माध्यम से इस रागनी का सारा सार समझाते हुए इनर्सी सेट की घरवाली बताती है लेकिन जो कवी अपनी कलम से लिख रहा है अपने बारे में और अपने गुरु धाम के बारे में बताते हुए क्या लिखा चौथी कली के माध्यम से बैं नगर निदाने से चले के हम बैठे मोटर लारी में और रहो तक से छे कोस दूर गुरु गंगा बहे सुनारी में गंगा बहे सुटारी में तेरा साथ कोस पर भवन मात का साथ कोस पर भवन मात का एज खिदमत रहे तुम्हारी में हर किली तक मोटर गाड़ी और जी आ के रेल सवारी में मैं तो गडगंगा के रहो गडगंगा के घाटे उतर लिऊं गडगंगा के मैं घाटे उतर लिऊं धनपत सिंग मेरे साथ पिया आने धोले जल पीने से रसुद हो जात गात पिया मेरे ब्रह्मे रूप भगवाने जर्ण से रनिकली गंगे माते पिया आने धोले जल पीने से रसुद हो जात गात पिया सुद हो जात गात पिया